यार मैंने एपना डूर बंद नहीं किया है तो उसको पहले बंद कर लूँ और आज मैंने बहुत दिनों के बाद अपना कैमरा उठाया है फुर ब्लॉगिंग मैंने सुचा कि थोड़ा सा ब्लॉग करूँ और जैसे कि आप लोगों पता ही है हेल्थ अपटेट मैंने दिया कि अज मुझे बहुत सारा काम है और देरे देरे करके सारी काम करने है अज बहुत सारा कप्ड़ा है जो कि मुझे फोल्ड करना है सारी वास किये थी मसीन लगाया वह था तो सारी वास कर लिये थे और बहुत सारी कप्टे मैंने अभी कबट से निकाल थी और जो कि विंटर क यहीं है और मैं इसे निकाल सो करके सार्य कबड में रखती थी उस सब को अभी सेट कर लेते हैं और कुछ मैंने विंटर वियर मंग वैंधको दिखाती उने क्या मंग भाया है और थोड़ा सा काम है वह सब करती हूं फिर मैं आपसे मिलती हों भी कंटीनु तो गैस जो मैंने बताया था अपना covered set करने का तो वह नने और set कर दिया है पूरा नहीं किया है अभी थोड़ा थोड़ा काम जो है वो बचा हुआ है तो आप देख सकते हो यहाँ फर मैंने अपना winter नीचे मेरा सॉल रखा हुआ है तो इस तरह से मैंने इतना ही शेट किया है तो यह काम हो गया है और है यहां रख देती हूँ दो उनका यह सेट है अपना वो खूली कर लेते हैं बाकि जिसके नीचे डौर है यह नहीं सेट है और यह जो है इसने मेरे कुछ वेगरा रखा है यह सब भी मैंने सेट नहीं किया, कि अभी जरूरी कि जो समाने थे, उसी के सेट किया है, बाकि भी बहुत सारा एक मैस जो है, ऐसे ही फैला हुआ है घर में, और, उसके बाद, कुछ खास नहीं किया है, इतना काम आज की हूँ, क्योंकि मैं दीर दीरे करके, एक एक चीज को सेट करती हू पिभी बहुत सारा काम है, जो बचा हुआ है, मुझे करना है, और, कर नहीं पाती हूँ, और, आप देख सकते हूँ, मिरे लिप कितना ड्राइ हो रहा है, यार, मैरे लिप बाम लगाती हूँ, लेकिन पैता नहीं कि मिरे लिप बहुत जादा ड्राइ होता है, विंटर में म कुछ कपड़े भी वास करने और हमें अभी सूच रही हूं कि मैं यहां पर यह वाली एरिया देखो मैं दिखा रही हूं आप लोग को यहां पर मैं अपना कवर्ड लगाई हूं और इसके ज़स्ट वगल मैं अपने ड्रेसिंग लगा रखा है तो क्या हुआ ना कि यह वाली क यह वाली को अशाएज यह कपड़े हम ऐसे रखते ना थोड़ा सभी कप्रा इसके बाहरा जाता है तो वो तो बंद नहीं होता है तो इससे पहले जो मेरा कवड था ना जो मैं रेंटेड रहती थी थी पहले वाले वहां पर फटनीश था तो वहाँ का जो कवड़ था तो ज मुझे नहीं लगता है कि मैं इसमें इन्वेस्ट कर दूँ दो कवर्ड ले आउं क्योंकि यह वाली जो है ना हाइड्रोलिक सिस्टम यह उपर है तो यह स्वड़ा कोस्टली मिलता है तो मैं दो दो ले करके आ जाओं और वह फिट नहीं आए इसे मेरे हस्बेंट का कोट वग सूट करना रहते हैं तो उसके लिए और जैसे आपको पता होगा पहले मैं इस फोटो से डैकुरेट किया हुआ था जब हम पहले रहते थे जहां पर वहां पर मैंने यह अपने कवर्ड के साइड में ही मतलब डैकुरेट किया था तो मैं अभी इसको यहां पर यह मेरे हस्बेंट की ही अलप चाहिए क्योंकि मैं नहीं कर पाऊंगी सही से तो अभी मैंने डवल साइड एक टीप और यह मंगवा के रखा है और अभी उसको लगाएंगे सेट कर लेंगे थाकि वहां पर जैसे फोटो सूट कभी कराना हो वीडियो सूट करना हो कुछ भी हो तो वहां पर हम एक डेकोर्ड एरिया टैप का बना लेते हैं न तो यही सब चल रहा है चलो मैं आगे आप लोग को दिखाती हूँ कि हम कोलार्ज कैसा बनाए है कोलार्ज बना करके फिर मैं आप से मिलते हूँ भी कंटिनियू तो फाइनली यह जो मैमरी वाल मैंने आपको बता बना रही हूँ यह जो है पूरा अच्छे से डेकोरेट हो गया है एक पर मैं आपको पिक्चर दिखाऊं कि मैंने किस तरह से इसको बनाया है तो यह जो तीन फोटो आप देख रहे हूँ यह वाले जो साइड से यह मेरे फर्स्ट अनवर्सरी का है यहां पे मैंने अपने सक इस तरह से हमने कुछ इस तरह से डेकोरेट किया है और यह देखना मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि यह मेरे साधी के बाद की मैमरीज है और और भी बहुत सारे पिक्चर से लेकिन हमने यहां पर इस तरह से मैंने डेकोरेट किया मतलब 33 साइज में फोटो है और यह साधी का है और उसके बाद आप देखो फर्स्ट एनवरसरी पर हमने सेम पोस क्रेट किया है और सेकेंड एनवरसरी पर भी आप देख सकती हो सेम और यह फुश्ट ब्लेंट आइन डे था उसका से इस तरह से हम जो भी कोई भी मेमरी अपना क्रेयट करते हैं तो इ अच्छा भी लगता है फोटो क्लिक कराना और थोगे रोमांटिक तरीके में तो मैं आगे भी अपनी फोटो जो भी होगी वो भी मैं सेयर करूँगी बट इतना मेमरी वाल अपने पहले वाले फ्लैट पे भी बना के रखा था तो इतना मैंने अभी भी बना के रखा है और इसमें और भी हम एड़ ओन कर सकते हैं लेकिन इतना इनफ है जैदा वाल को भर भर के रखना भी जैदा अच्छा नहीं लगता है तो चलो आज के ब्लॉग को हम यही पे दे इंड करते हैं मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ और आप लोग बताना कि आप लोग और मेरे ब्लॉग में क्या क्या देखना चाहते हो और जो भी आप देखना चाहते हों उसी तरह की ब्लॉग्स बनाएंगे और प्लीज अगर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर दो और प्लीज सेर करो मेरे वीडियो को बिकाज मैं बहुत महनत से अभी ब्लॉग बना रही हूँ जैसे कि मैंने आप से बताया तो मेरी हैल्थ इसू चल रही है लेकिन फिर भी मैं एक्टिव रहने की कोसिस करती हूँ और अच्छे-च्छे ब्लॉग्स बनाने की कोसिस करती हूँ तो प्लीज मुझे सपोर्ट करो और मेरे चैनल को जतना ज्यादा से ज्यादा हो सके सेर करो और अपना जो भी कॉमेंट हो वो मेरे कॉमेंट सेक्षन में जरूर से देना बावाई टेक केर